उस्ट्रेलिया ने नीदरलैंड्स को दिल्ली में खेले गए मैच में बुरी तरह हरा दिया इस मैच के बाद ग्लेन मैक्सवेल लाइट शो की वजह से नाराज हो गए उस्ट्रेलिया ने दिल्ली में खेले गए मैच में नीदरलैंड्स को 309 रनों से हरा दिया इस मुकाबले म ग्लेन मैक्सवेल ने शांदार प्रदर्शन करते हुए शतक जड़ा लेकिन मैक्सवेल मैच के बाद नाराज दिखे उन्होंने अरोन जेटली स्टेडियम में आयोजित हुए लाइट शो को लेकर नाराज़गी जताई मैक्सवेल ने कहा कि यह क्रिकेटर्स के लिए बहुत ही भयानक है यह फैन्स के लिए अच्छा हो सकता है लेकिन क्रिकेटर्स के लिए नहीं इस पर डेविड वार्नर ने भी प्रतिक्रिया दी है वार्नर ने बचाव किया है मैक्सवेल का कहना है कि लाइट शो की वजह से उन करने की कोशिश कर रहा था लेकिन यह काफी भयानक रहा यह फैंस के लिए बहुत अच्छा है लेकिन क्रिकेटर्स के लिए नहीं मैक्सवेल के बयान पर डेविड वॉर्णर ने प्रतिक्रिया दी है वे उनका बचाव करते दिखे वॉर्णर ने एक्स पर लिखा मुझे कर लिया था. Maxwell ने इस मैच में 44 गेंदों का सामना करते हुए 106 रन बनाएं. इस दोरान 9 चौके और 8 चक्के लगाएं. Maxwell के साथ साथ डेविड वार्नर ने भी शतक लगाया. उन्होंने 93 गेंदों का सामना करते हुए 104 रन बनाएं. वार्नर ने 11 चौके और 3 चक्के लगाएं. इसके जवाब में नीदर लैंड्स की टीम 90 रनों के स्कोर पर आल आउट हो गई.